हेलो स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर दे रखा है जिसकी वैल्यू नाइन्टी है और कहता है इसको चार्ज कर रहे हैं अपन ट्वेंटी वोल्ट से, डायइलेक्ट्रिक भी लगा दिया है और कहता है इंड्यूस चार्ज बताओ। ये ध्यान रखना कि बैटरी के अंदर ये नहीं बोला है कि चार्ज करने के बाद बैटरी हटा दी है, तो battery is not at all removed. That means ऐसा कुछ कंसेप्ट अपन समझ के चले कि इसको एक बैटरी से अगर अपन चार्ज कर रहे हैं बच्चों तो कैपेसिटी तो होगी और वी का टर्म होगा, तो यही वी यहाँ दिखने लग जाएगा, राइट। तो आप ये बात ध्यान रखो कि इस कैपेसिटर के अंदर डाइलेक्ट्रिक डालते ही यहाँ पर जो चार्ज होगा वो बढ़ना शुरू करेगा, है ना। तो अपन यहाँ लिखते हैं अगर इसको टोटल चार्ज कितना होगा कैपेसिटर पे after the insertion of this particular dielectric, तो ये तो सीवी का टर्म होता है और इसको मैं यहाँ पर के सीवी लिख देता हूँ। के हो जाएगा बच्चों फाइव बाय थ्री, कैपेसिटी की वैल्यू है ninety pico farad, pico stands for ten to power minus twelve, ठीक है। और ये टर्म आ रहा है अपना ट्वेंटी, ई एम एफ का टर्म है। इसको अगर अपन सॉल्व करेंगे तो ये मिल रहा है हमें थर्टी, ये हो जाएगा फिफ्टीन, ये हो रहा है three into ten to power minus nine और you can write three nano coulomb, है ना। ये भी अपना आंसर नहीं है बच्चों, ये इस कैपेसिटर के अंदर रहने वाला चार्ज है। इस तरह से एक कैपेसिटर अज्यूम कर लो, दो प्लेट्स होंगे, इसके अंदर रहने वाला अभी ये टोटल चार्ज है। आपको बताना है कि डाइलेक्ट्रिक जब यहाँ पर प्लेस किया जाएगा इस तरह से, इस डाइलेक्ट्रिक के अंदर कितना चार्ज इंड्यूस होगा। उसकी इक्वेशन होती है एक, हमें याद होता है Q dash is equals to होता है क्यू not bracket के अंदर one minus one by K. जो बच्चे फॉर्मूला जानते हैं वो डायरेक्ट यहाँ से करना शुरू कर सकते हैं। यहाँ पे Q dash का मीनिंग होता है Q of induce, यही आपका आंसर है, और ये हो जाएगा Q total one minus one by K. This is obviously three nanocoulombs, one minus one upon ये हो जाएगा फाइव बाय थ्री, ठीक है। ये हो रहा है बच्चों थ्री नैनो कूलम इंटू ये हो जाएगा टू बाय फाइव, जिसको आप लिख सकते हो वन पॉइंट टू नैनोकूलम। मतलब इतना चार्ज है वो वहां पे इंड्यूस हुआ है, ठीक है। तो ऑप्शन फोर मार्क करना है। यहां बस गलती मत करना आप लोग कि बैटरी हटा दूंगा तो क्या होगा, जो चार्ज हो जाएगा ना वो कांस्टेंट हो जाता है। ये भी अपन थ्योरी में पढ़ते हैं। अगर बैटरी मैंने यहाँ से रिमूव कर दी, इसका यहाँ पे कोई गड़बड़ करके इस्तेमाल मत कर देना कि बैटरी यहाँ पे अपन ने हटा दी है, बोला नहीं है तो अपन को नहीं हटाना है। बैटरी हटा दोगे तो चार्ज का टर्म कितना हो जाएगा, सी इंटू we time बनने लगेगा, ठीक है। यहाँ पे गड़बड़ नहीं करना है, जो चार्ज है अपना वो के सी वी का टर्म है और ये अपना फाइनल आंसर होगा, ठीक है।
Students, kindly like, comment and subscribe to our channel.